और जिस स्कूटी से इन लोगों ने घटना किया था वह भी चोरी का था, तो वो वाहन भी बरामद हो गया है। और ये टोटल तीन आदमी हम लोग जेल भेजे, दो जो हैं वो चैन स्नेचर हैं और एक है जो इस तरह से छीने हुए चैन को खरीदने वाला आदमी है। ये तीनों को जेल भेजा जा रहा है और हम लोग जो है फिर इंट्रोगेशन करेंगे इनका रिमांड पर लेके, और तब जो है इन्होंने और पहले कितनी घटनाओं को अंजाम दिया है, कहाँ कहाँ पर चैन छीना।
ranchi पुलिस ने चेन छिनतई करने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के दो अपराधियों और चोरी के चेन खरीदने वाले एक सोनार को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल बीते पाँच जून को लोअर बाजार थाना क्षेत्र के सेंटीमीटर अस्पताल के पीछे गीता सिंह नाम की महिला से दो मोटरसाइकिल सवार अपराधियों ने चेन छिनतई की घटना को अंजाम दिया था। इसके अनुसंधान के दौरान सी सी टी वी फुटेज के आधार पर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। वहीं जिस मोटरसाइकिल से छिनतई की घटना को अंजाम दिया गया था उसे भी जब्त किया गया है। इसके साथ ही अल्बर्ट एक्का चौक स्थित चेन खरीदने वाले सोनार दुकानदार अश्वनी प्रकाश गुप्ता को भी गिरफ्तार किया गया है और गला हुआ सोना बरामद किया गया है। वहीं चेन छिनतई में गिरफ्तार अभियुक्तों में मोहम्मद उमर और मोहम्मद प्रिंस शामिल है।
अस्पताल के पास में एक चैन छीनते हुई थी एक महिला से, उसके इन्वेस्टिगेशन को जो है डी एस पी सिटी और थाना प्रभारी लोअर बाजार और जो है लोअर बाजार थाने के पदाधिकारी संजीव और अन्य पदाधिकारी काफ़ी मेहनत कर रहे थे। अल्टीमेटली रिजल्ट मिला, केस का उद्भेदन हुआ और जो अपराधी है वो पकड़ा गया। जो पकड़ा गया अपराधी था उसने जिसे उस चैन को जिसको बेचा था वो आदमी भी पकड़ा गया है और उसने उस चैन को गला लिया था, तो जो गला हुआ सोना है वो रिकवर हो गया है। और जिस स्कूटी से इन लोगों ने घटना किया था वह भी चोरी का था, तो वो वाहन भी बरामद हो गया है। और ये टोटल तीन आदमी हम लोग जेल भेजे, दो जो हैं वो चैन स्नेचर हैं और एक है जो इस तरह से छीने हुए चैन को खरीदने वाला आदमी है। ये तीनों को जेल भेजा जा रहा है और हम लोग जो है फिर इंट्रोगेशन करेंगे इनका रिमांड पर लेके, और तब जो है इन्होंने और पहले कितनी घटनाओं को अंजाम दिया है, कहाँ कहाँ पर चैन छीना है, उसके बारे में जानकारी मिलेगी।
तो ये कौन है जो सोना खरीदारी करने वाला है? क्या है इसका बैकग्राउंड, कहाँ पे दुकान है?
नहीं, ये सोनार हैं, सोना ही डील करते हैं, लेकिन अभी जेवर दुकान नहीं है इनका। लेकिन इस तरह का इनको एक्सपीरियंस है। वह पत्थर जिससे सोना चेक करता है हम लोग असली है नकली है, वह भी बरामद हुआ है, क्योंकि अभियुक्त ने बताया था कि जिनको हम बेचे हैं उसने चेक किया था पत्थर से रगड़ कर कि सोना असली है या नहीं, तो वो पत्थर भी बरामद हो गया है। अस्पताल के पास में एक चैन छीनते हुई थी एक महिला से, उसके इन्वेस्टिगेशन को जो है डी एस पी सिटी और थाना प्रभारी लोअर बाजार और जो है लोअर बाजार थाने के पदाधिकारी संजीव और अन्य पदाधिकारी काफ़ी मेहनत कर रहे थे। अल्टीमेटली रिजल्ट मिला, केस का उद्भेदन हुआ और जो अपराधी है वो पकड़ा गया।
जो पकड़ा गया अपराधी था, उसने जिसे उस चेन को जिसको बेचा था वो आदमी भी पकड़ा गया है और उसने उस चेन को गला लिया था, तो जो गला हुआ सोना है वो रिकवर हो गया है। और जिस स्कूटी से इन लोगों ने घटना किया था वह भी चोरी का था, तो वो वाहन भी बरामद हो गया है। और ये टोटल तीन आदमी हम लोग जेल भेजे, दो जो हैं वो चैन स्नैचर हैं और एक है जो इस तरह से छीने हुए चैन को खरीदने वाला आदमी है। ये तीनों को जेल भेजा जा रहा है और हम लोग जो है फिर इंट्रोगेशन करेंगे इनका रिमांड पर लेके, और तब जो है इन्होंने और पहले कितनी घटनाओं को अंजाम दिया है, कहाँ कहाँ पर चैन छीना है, उसके बारे में जानकारी मिलेगी।
तो ये कौन है जो सोना खरीदारी करने वाला है? क्या है इसका बैकग्राउंड, कहाँ पे दुकान है?
नहीं, ये सोनार हैं, सोना ही डील करते हैं, लेकिन अभी जेवर दुकान नहीं है इनका। लेकिन इस तरह का इनको एक्सपीरियंस है। वह पत्थर जिसे सोना चेक करता है हम लोग असली है नकली है, वह भी बरामद हुआ है, क्योंकि अभियुक्त ने बताया था कि जिनको हम बेचे हैं उसने चेक किया था पत्थर से रगड़ कर कि सोना असली है या नहीं, तो वो पत्थर भी बरामद हो गया है।
सर, अभी भोजन कौन है?